भारत का सबसे बड़ा under water fish tunnel expo Mittal ground Mumbra में सभी लोगों के लिए आ चुका है। अब आपको ये फिश टनल देखने के लिए दुबई, सऊदी, अफ्रीका या फॉरेन में नहीं जाना पड़ेगा। आप इसका एक्सपीरियंस मुम्ब्रा में ही कर सकते हैं। पिराना से लेकर शार्क, क्रोकोडाइल फिश जैसे हर प्रजाति की फिश आपको मुम्ब्रा के फिश टनल एक्सपो में देखने मिलेगा। मगर इतना ही नहीं, आपको ये फिश टनल एक्सपो मुम्ब्रा के बेहतरीन मेले में देखने मिलेगा। हाँ, अब तक का सबसे बेहतरीन मेला। सही सुना आपने, क्योंकि ये आम फन फेयर नहीं है। यहाँ पर आपको जबरदस्त under water fish tunnel expo, shopping, selfie point, special kid zone के साथ फूड कोर्ट, खाओ गली, amusement park, fun fair, thirty rupees में कोई भी घर का सामान एक ही छत के नीचे आप सभी लोगों के लिए उपलब्ध है।
तो अपने परिवार और दोस्तों को लेकर कहीं बाहर क्यों जाना, जब मुम्ब्रा में है इतना बेहतरीन ठिकाना। एक बार जरूर विजिट करें Mumbra Mittal ground fun fair and under water fish tunnel expo, Mumbra Mittal ground Shankar मंदिर के पास।
कि नजीब के साथ में क्यों गए आप, जो उनके ऑफिस पे क्यों गए?
मैं बहुत बुरा आदमी हूँ। चुनाव आयोग किस तरीके की ड्यूटी निभा रहा है, किसकी ड्यूटी निभा रहा है, समझ के बाहर है। आज जैसे चुनाव के अंदर ये था कि बरगद का पेड़ था, कप सासर थी, उगता सूर्य था।
जितेंद्र आव्हाड का जो है यहाँ से दूसरे चुनाव चिन्ह को लेकर मैदान में उतरना और जीतना ये मुमकिन हो सकता है? नगर सेवक और कार्यकर्ता सब मिला के ऐसा लग रहा है कि सब डबल इंजन पे चल रहे हैं।
तब मैं पूरा काला चिट्ठा सब फाड़ के रख दूंगा सबके। अच्छे लोग दूर हो गए, गलत टाइप के लोग पार्टी को हाईजेक कर चुके हैं, हद से ज़्यादा खबरी गिरी। विधायक के ऊपर असर डालेगा, क्यों नहीं डालेगा? एक पूरी पार्टी टूट गई, पार्टी के दो फाड़ हो गए। वही दिन मेरा आखिरी दिन होगा।
आप लोग जो पुराने लोग थे वो लोग वहाँ पर सुरक्षा की मांग को लेकर क्यों नहीं आए, क्या वजह थी? बड़े-बड़े नेता हैं, दो तीन नेता और भी बड़े-बड़े हैं, बोलते हैं हम जितेंद्र आव्हाड के लिए ये कर देंगे, वो कर देंगे, सीने पे गोली खा लेंगे, बिल्डिंग से कूद जाएंगे, ऐसे बहुत लोग हैं।
पुलिस स्टेशन में जो नौजवान लड़के गए वो शायद उनकी प्राइवेट अपनी सेना है। मोहब्बत नौजवान जब करता है तो वो ब्लाइंड हो जाता है। देखिए, राजन केनी साहब अंदर से जले हैं, वो चिढ़े हुए हैं।
मैं इस्लामुद्दीन खान और आप देख रहे हैं prahar times. Ncp party में जिस तरह से अब जो ncp पार्टी का जो लोगो था, चुनाव चिन्ह, वो ajit pawar ncp गुट को मिल चुका है। ऐसे में मुम्ब्रा शहर में घड़ी चुनाव चिन्ह जो है जाने से विधायक जितेंद्र आव्हाड के चुनाव लड़ने पर और वो किस पार्टी में जा रहे हैं, ये तमाम अटकलें इस पर लगाई जा रही हैं। लेकिन वहीं शरद पवार को क्या नया चुनाव चिन्ह मिलता है और उनके पार्टी का नाम भी क्या रखा जाएगा, ये तमाम मसले ऐसे जो है चल रहे हैं। हमारे साथ सैयद अली अशरफ भाई साहब हैं, ncp पार्टी के ही नेता हैं, उनसे बात करेंगे हम। अ, भाई साहब, आप भी अ, शरद पवार गुट के ncp पार्टी के हैं नेता, तो जिस तरह से ये पूरा खेल हुआ, चुनाव चिन्ह जाना और विधायक जितेंद्र आव्हाड जो घड़ी से यहाँ पर चुनाव लड़ते थे, जीत कर आते थे, तो आने वाले समय में जो चुनाव होगा उसको आप किस नज़र से देखें?
देखिए, ऐसा है कि <clears throat> चुनाव चिन्ह जाना तो मतलब एक समझ जाइए सदमे की बात तो है कि चुनाव आयोग किस तरीके की ड्यूटी निभा रहा है, किसकी ड्यूटी निभा रहा है, समझ के बाहर है। बहरहाल एक नया सिंबल अगर हमको मिलेगा, जो भी अभी हमको दो तीन सिंबल का है, आज रात तक फाइनल हो जाएगा, तो उसमें से एक आध सिंबल हमको मिलेगा। तो सिंबल को घर घर पहुंचाना अभी है, सोशल मीडिया है वगैरह तो ज़रा आसान है, वरना काफ़ी टफ है कि सब तरफ से जो है जिस तरीके से हमारी घड़ी फेमस थी, उस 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 नए सिंबल्स को तो पहुंचाने में हमको तकलीफ़ उठाना पड़ेगा। सच्चाई यही है।
नाम का, नाम को लेकर जिक्र था तो शायद नाम जो है वो मिल चुका है ncp जो है शरद चंद्र।
जी, हम नाम हमको मिल चुका, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी है, शरद पवार गुट।
तो चुनाव चिन्ह जो है वो क्या जो है लेने के लिए तैयारी है, क्या कौन सा चुनाव चिन्ह?
आज आज जैसे आज जैसे चुनाव के अंदर ये था कि बरगद का पेड़ था, कप सासर थी, उगता सूर्य था, तो मुझे ऐसा लगता है कि उगता सूर्य ही आवंटित होगा, ऐसा मुझे लग रहा है। अब ऊपर वाले क्या फैसला लेते हैं वो उनके ऊपर है। तो एक आसान सिंबल है ज़रा और अच्छा भी है।
तो क्या लग रहा है आपको कि कहीं ना कहीं जो है ये अगर चुनाव चिन्ह मिल भी जाता है तो जो एक घड़ी जो निशान थी और कहीं ना कहीं ncp ajit pawar गुट की तरफ से भी चुनाव में यहाँ पर काफ़ी ज़ोर दिया जाएगा, ऐसे में जितेंद्र आव्हाड का जो है यहाँ से दूसरे चुनाव चिन्ह को लेकर मैदान में उतरना और जीतना ये मुमकिन हो सकता है?
नहीं, जीतेंगे, हम लड़ेंगे और जीतेंगे। टफ रहेगा तो इलेक्शन तो टफ होना चाहिए, थोड़ा मज़ा आना चाहिए। एक तरफा इलेक्शन होने से मज़ा भी नहीं आता था, कार्यकर्ता भी सुस्त रहता था। अब कम से कम दोनों जो कार्यकर्ता रहेंगे वो सब स्ट्रांग रहेंगे, दौड़ेंगे, भागेंगे, थोड़ा मेहनत करेंगे, लेकिन इलेक्शन तो हम ही जीतेंगे।
आप कह रहे हैं कार्यकर्ता स्ट्रांग रहेंगे, तो जो मुम्ब्रा शहर में जितेंद्र आव्हाड के ख़ास तौर पे कार्यकर्ता हैं वो कहीं ना कहीं जो नगर सेवक भी थे, नगर सेवक और कार्यकर्ता सब मिला के ऐसा लग रहा है कि सब डबल इंजन पे चल रहे हैं, कोई कुछ बता नहीं रहा है कि वो किधर है, डबल इंजन पर हैं और पटरी पर दौड़ रहे हैं, जिस स्टेशन पे उतर जाए। लेकिन वो स्टेशन कौन सा है चुनाव तक?
देखिए, ऐसा है कि ऐसा है कि हमारे नगर सेवक जितने भी है सब हमारे साथ हैं। अब रहा सवाल डबल इंजन, टिबल इंजन, तो इस पे जब वो टाइम आएगा तो देखने को मिलेगा। इस पे मैं एक दो महीने के बाद में बोलूँगा, डबल इंजन, सिंगल इंजन, ये सब जो चल रहा है पूरे शहर में पॉलिटिकल घमासान, इस पे मैं बोलूँगा दो महीने के बाद।
तब मैं पूरा काला चिट्ठा सब फाड़ के रख दूंगा सबकी, क्योंकि बहुत चीज़ें देख दाख के ऐसा लगता है, तकलीफ़ होती है देख के। पार्टी के अंदर विचार की कमी है, पार्टी के अंदर गैप हो चुका है, अच्छे लोग दूर हो गए हैं, गलत टाइप के लोग पार्टी को हाईजैक कर चुके हैं। उनके माध्यम से ऐसा लगता है कि ये तीनों चुनाव जो है आव्हाड साहब को यही सब लोगों ने लड़ाया था, और जो ओरिजिनल चुनाव लड़ाने वाले लोग हैं वो कहीं दिख ही नहीं रहे। मुझे अफसोस है इस बात का।
क्यों नहीं दिख रहे हैं, वजह क्या है इसकी, न दिखने की वजह?
तमाम सब वजह रहती है, कहीं ना कहीं तकलीफ़, कहीं ना कहीं दूर हो जाना, कहीं ना कहीं चमचागिरी का क्रेज़ बढ़ चुका है। हर चीज़ अच्छी बोलना तो लोगों को अच्छा लगता है, अगर मैं कोई चीज़ बुरी बताता हूँ तो बुरा लगता है। तो इसी तरीके से हर कार्यकर्ता का अपना अपना वो है कि खबरीगिरी, हद से ज़्यादा खबरीगिरी, हर इशू पे खबरीगिरी,
तो ये खबरीगिरी जो है आप बोल रहे हैं, तो ये कितना असर डाल रहा है?
काफ़ी असर डाला ना, देखो ना,
पार्ट जो पार्टी में थे, अभी तो खैर अलग पार्टी हो गई, तो जो विधायक हैं, हैं यहाँ के, उन पर कितना असर डालता है?
देखेंगे अभी वो संभालेंगे हम लोग, कुछ ना कुछ तो करेंगे। विधायक के ऊपर असर डालेगा, क्यों नहीं डालेगा? एक पूरी पार्टी टूट गई, पार्टी के दो फाड़ हो गए, पार्टी के अंदर से ही हमारे सामने चुनाव लड़ने के लिए हाँ, तो नुकसान जो हमको काफ़ी बड़ा जो हुआ वो खबरीगिरी से हुआ और अच्छे लोगों के दूर होने से हुआ।
तो आप मानते हैं खबरीगिरी की वजह से?
उसमें ऐसा नहीं कि मैं अपने आप को बहुत अच्छा बोलता हूँ, मैं बहुत बुरा आदमी हूँ।
आप भी तो <laughs> दूसरों दूसरों के साथ में हैं।
ऐसा है, हाँ, ऐसा, हाँ, मुझे भी बोला जाता है कि भाई साहब के इसके रिश्ते उसके रिश्ते, लेकिन मैं बड़ा वसूल वाला आदमी हूँ इस्लामुद्दीन भाई। मेरे वसूल के अंदर कोई ये बोले कि मैं गुलाम बना के रख लूँगा तो ये सब नहीं चलता मुझसे। मैं आज़ाद हूँ।
आपको कभी ऐसा नहीं बोला गया कि आप उनके यहाँ क्यों जा रहे हैं? जैसे और नगर सेवकों को बोला गया, उनका न-, जो नगर सेवक है वो बताते हैं कि उनको बोला गया वहाँ क्यों गए, यहाँ क्यों गए, तो आपको नहीं कभी बोला गया कि नजीब के साथ में क्यों गए आप, जो है उनके ऑफिस पे क्यों गए?
मैं उन अव्वल तो मैं उनके ऑफिस पे गया नहीं। दूसरे अगर मेरे को जिस दिन ये पूछा जा सक पूछा किसी ने कि आप वहाँ क्यों गए थे, वही दिन मेरा आखिरी दिन होगा पार्टी में। मैं जहाँ जाता हूँ अपने वसूलों पे जाता हूँ, मेरा जहाँ गलत होता है वहाँ से उठ के चला भी आता हूँ। मेरा मैं एक मजहबी घराने का हूँ, तो मेरे ताल्लुकात सबके साथ अच्छे हैं।
अच्छा, एक चीज़ और है, देखा जा रहा है ये कि जितेंद्र आव्हाड की सुरक्षा की मांग की जा रही है और मुम्ब्रा पुलिस स्टेशन पे बड़ी संख्या में लोग आए थे, लेकिन वो लोग नहीं थे जो जितेंद्र आव्हाड के साथ चलते थे, जितेंद्र आव्हाड के हर काम में रहते थे। कहीं ना कहीं उनके ज़रिए से जो है आज वो अगले मुकाम तक पहुँचे। आप भी नहीं थे वहाँ पर, तो आखिर क्यों नहीं सुरक्षा की मांग के करने को लेकर जो वहाँ पर मांग करने के सब नौजवान युवक थे और जो आप लोग जो पुराने लोग थे वो लोग वहाँ पर सुरक्षा की मांग को लेकर क्यों नहीं आए? क्या वजह थी? आप लोगों को नहीं है कि वो उनकी सुरक्षा जो है दी जाए? ऐसे मुम्ब्रा शहर में कई नेता हैं, बड़े-बड़े नेता हैं, दो तीन नेता और भी बड़े-बड़े हैं जो बोलते हैं हम जितेंद्र आव्हाड के लिए ये कर देंगे, वो कर देंगे, सीने पे गोली खा लेंगे, बिल्डिंग से कूद जाएंगे, ऐसे बहुत लोग हैं।
नहीं, ऐसा इस्लामुद्दीन देखिए, ऐसा है कि जितेंद्र आव्हाड साहब की सुरक्षा के लिए हम खुद कमिश्नर के पास जाने वाला हूँ, मैं जाने वाला हूँ, खुद जाने वाला हूँ। जो यहाँ पे पुलिस स्टेशन में जो नौजवान लड़के गए वो शायद उनकी प्राइवेट अपनी सेना है आव्हाड साहब की, वो व्यक्तिगत उनके लोग हैं वो। तो अब वो लोगों को उन्होंने भेजा या वो लोग खुद गए वो मुझे नहीं मालूम। मैं जाने वाला हूँ, दो चार दिन में जाऊँगा इंशाल्लाह।
वो, वो लोग तो ऐसा कह रहे थे कि सभी नौजवान युवक थे, उनका ऐसा कहना था कि जितेंद्र आव्हाड हमारे नेता हैं और हम अपने नेता की सुरक्षा के लिए यहाँ पर आए हुए हैं।
नौजवान है, मोहब्बत करते होंगे, और मोहब्बत नौजवान जब करता है तो वो ब्लाइंड हो जाता है। तो हो सकता है कि मैं तो नहीं जानता उतने, आज उसमें दो तीन लड़कों को मैं पहचानता हूँ, बाकी वो उनको व्यक्तिगत हो गए होंगे या यूथ में होंगे। ये मैं शानू से पूछूंगा कि ये यूथ में कब ये बच्चे आए, इनका क्या पद है, तो पूछ के पता लगा लूँगा, अगली बार बता दूंगा आपको।
पार्टी तो हेर फेर हो गई। अजीत बाटा का बयान आया जिस दिन चुनाव चिन्ह मिला उनको, उनका बयान आया कि सब फैसला हो गया, सच्चाई की जीत हो गई।
सच्चाई की कैसे जीत हो गई? सच्चाई तो ये है कि पवार साहब की पार्टी थी। सच्चाई तो ये है कि पवार साहब ने पच्चीस साल पहले ये पार्टी बनाया था। सच्चाई यही है। अब उनके हिसाब से जो पार्टी जो डिवाइड हुई तो उनके हिसाब से वो अपना सही है, हम अपने हिसाब से हम अपना सही है।
कितना जोड़ लगाएंगे आप लोग चुनाव जिताने के लिए?
ईमानदारी से बोलूँ इस्लामुद्दीन भाई, जब चुनाव आएगा ना एक तो तब देखेंगे कि कौन क्या काम कर रहा है, कौन कहाँ भाग रहा है, क्या कर रहा है ना, ना। लेकिन हम तो ईमानदारी से चुनाव पिछले तीन चुनाव लड़ाया है, चौथा भी लड़ाएंगे यहीं से बैठ के। ये ऑफिस पहली चुनाव भी लड़ेगी और आखिरी चुनाव भी लड़ेगा, लड़ेगी।
अच्छा, और पूछ लेता हूँ सवाल। अ, राजन कीने ने बयान दिया है कि ग्राम पंचायत चुनाव देख भी नहीं जीत सकते अब, और उनको अपनी असलियत अब समझ में आ गई है।
देखिए, राजन किनी साहब का कुछ तो वो अंदर से जले हैं, और जलने का मतलब ऐसा नहीं कि मैं उनकी कोई वो कर रहा हूँ, मतलब वो चिढ़े हुए हैं। और जब आदमी कहीं हटता है तो कुछ चिढ़ा होगा, उनका कुछ व्यक्तिगत है, तो उस पर उन्होंने बोला कि ग्राम पंचायत भी नहीं, फिलहाल तो वो एमएलए हैं यहाँ के।
बोलने का मकसद ये था कि चुनाव अगला बहुत टफ रहेगा, मुम्ब्रा में जीतना नामुमकिन है, ऐसा इशारा उनका।
नहीं ठीक है ना, उन्होंने अपनी बात कर दिया कि उनको जो दिख रहा है वो हिसाब से वो बात कर रहे हैं, और मुझे जो दिख रहा है मैं खुद बोल रहा हूँ कि इलेक्शन थोड़ा टफ रहेगा, लेकिन इलेक्शन हम ही जीतेंगे।
तो आपने सुना कि अ, sayyed ali bhai sahab का साफ तौर पर कहना है कि अ, भले ही घड़ी जो चुनाव चिन्ह था वो कहीं ना कहीं जो है एक बड़ी पहचान थी, और अब जो चुनाव चिन्ह मिलने वाला है उसको भी जगह जगह पहुंचाया जाएगा और बताया जाएगा लोगों को कि हाँ ये चुनाव चिन्ह अब उनका है। लेकिन आने वाले चुनाव को लेकर भी मुम्ब्रा शहर में काफ़ी जो है एक चर्चा का विषय बना हुआ है कि क्या घड़ी जाने के बाद जितेंद्र आव्हाड kalwa mumbra से चुनाव जीत पाएंगे या नहीं जीत पाएंगे। बहरहाल ये जब चुनाव होगा उसी वक्त पता चलेगा।